Hello sun moon and rising Virgos, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपके पार्टनर की current feelings के हवाले से TIMELESS COLLECTIVE MESSAGE है। जितना आपसे रेजोनेट करे उतना लें, और जब भी आप इस मैसेज को देखेंगे आपसे रेजोनेट कर सकता है, इसकी कोई टाइम लिमिट नहीं है। आप मेरे चैनल पे दूसरे दूसरे TIMELESS MESSAGES भी देख सकते हैं अपने zodiac sign के हिसाब से। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो उसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरे हेवंस Dream Tarot channel को फॉलो करें for live sessions. So let's see कि क्या मैसेजेस आते हैं विर्गोस के पार्टनर की current feelings के हवाले से। ओके, विर्गोस के पर्सन्स की current feelings क्या हैं? What are Virgo's partner current feelings for Virgo? What are Virgo's partner current feelings for Virgos? Ace of Cup. आपके पार्टनर आपसे बात करना चाहते हैं, बट यहाँ पे मुझे लगता है कि कम्युनिकेशन इतनी सही तरीके से नहीं हो रही और वो आपके साथ एक न्यू इमोशनल बिगनिंग चाहते हैं। वो स्टिल आपके साथ आपके साथ एक स्टार्ट लेना चाहते हैं, या फिर अम, अगर ब्रेकअप था तो वो आपसे बात करके एक न्यू इमोशनल बिगनिंग करें। लेकिन यहाँ पे मुझे लगता है कि आ, उस तरीके से इफेक्टिवली बात नहीं हो रही है जैसे होनी चाहिए। एक हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन वाली जो बात है वो नहीं हो पा रही है आप दोनों के दरमियान। कम्युनिकेशन थोड़ी सी कम है या ना होने के बराबर है। तो आपके जो पर्सन है हो सकता है वो स्टेबिलिटी चाहते हैं, कमिटमेंट चाहते हैं इस रिलेशनशिप में आ, अपनी, यस, लेकिन यहाँ पर स्टेबिलिटी नहीं आ रही है, ग्रोथ नहीं आ रही है इस रिलेशनशिप में। ये एक चैलेंज बना हुआ है। वो चाहते हैं ग्रोथ लाना, या फिर वो प्रेगनेंसी चाहते हैं, मैरिज और प्रेगनेंसी, जो कि हो सकता है वो बच्चों बच्चे या प्रेगनेंसी के हवाले से आपसे बात कर रहे हैं, लेकिन वो उसमें थोड़ी सी रुकावट है। हो सकता है अगर आप लोग मैरिड हैं तो उनके लिए ये है कि प्रेगनेंसी के हवाले से वो ज़्यादा सोच रहे हैं या बच्चों के हवाले से ज़्यादा सोच रहे हैं। इसके अलावा अगर आप लोग मैरिड नहीं हैं और आपके पार्टनर आपके साथ एक न्यू स्टार्ट चाहते हैं, तो आपके साथ कमिटमेंट चाहते हैं और वो आपके साथ शादी करना चाहते हैं, बट यहाँ पर स्टेबिलिटी नहीं आ पा रही है इस रिलेशनशिप में। यस, वो कोई उन्होंने अपना डिसीजन लिया हुआ है, उन्होंने डिसाइड किया हुआ है कि उन्हें इस रिलेशनशिप में क्या चाहिए, उनका डिसीजन बना हुआ है। बट यहाँ पर पेनफुल साइकिल से गुजरे, मींस के वो अब जिस जितने भी पेन से गुजरे ना, वो उसको एंड करना चाहते हैं। उन, उन, वो उनको लगता है कि सब बहुत बुरी तरीके से एंड हुआ है, बट स्टिल उनको होप है, उन्होंने गिव अप नहीं किया है, वो स्टिल होपफुल हैं कि चीज़ें बेहतर होंगी इस रिलेशनशिप में।
हीलिंग आएगी, वो हीलिंग चाहते हैं, वो गिव अप नहीं करना चाहते इतनी आसानी से। बट यहाँ पे ग्रोथ और स्टेबिलिटी नहीं बन पा रही। हो सकता है वो अपनी ग्रोथ पर काम कर रहे हैं और वो ग्रोथ उतनी हो नहीं पा रही है उनकी अपनी लाइफ में। अगर वो कोई बिज़नेस करते हैं तो उसमें उतना ग्रो नहीं कर पा रहे हैं। वो आपकी तरफ पैशनेट फील करते हैं, यस, इमोशन ओवरफ्लो है तो पैशनेट भी फील कर रहे हैं वो आपकी तरफ। इनलाइटमेंट, तो वो इनलाइटमेंट उनको हो रही है डिवाइन की तरफ से, या स्पिरिचुअली वो बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं। मुझे लगता है ये हेरोफेंट के कार्ड से मुझे ये ये आ, मेरे माइंड में आया था कि वो शायद स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हैं और कोई इस रिचुअल में बिज़ी हैं, बहुत ज़्यादा रिचुअल उन कर कर रहे हैं आजकल, तो जिसकी वजह से वो इनलाइटमेंट की तरफ जा रहे हैं, इनलाइटमेंट हो रही है उनकी, मीन्स के स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हैं वो। और उनकी जो दुनियावी ग्रोथ है, मीन्स के जो अबंडेंट उनकी लाइफ में है वो थोड़ी सी रुकावट बढ़ी है, लेकिन यहाँ पर स्पिरिचुअल ग्रोथ बहुत हो रही है उनकी। उनको लगता है कि आप उनके डेस्टाइन पार्टनर हैं और वो किसी लाइक वो अपने आप को खुश रखने की हर मुमकिन कोशिश करें, चाहे उसके लिए उन्हें अगर मटेरियल थिंग्स को इन्वेस्ट करना पड़ा है, पैसों को इन्वेस्ट करना पड़ा है, तो वो उसको कर रहे हैं अपने आप को हैप्पी रखने के लिए। यस, और वो किसी मिरेकल का भी वेट कर रहे हैं और जो उनके लाइफ में है उसको उसमें वो ग्रेटिट्यूड शो करें। सो let's see के उनके लिए डिवाइन क्या एडवाइजेस करिए। You deserve love, you are lovable. तो उनको डिवाइन कह रही है कि वो लव डिज़र्व करते हैं अपनी लाइफ में। यस, इसलिए अगर कोई नया पर्सन उनकी लाइफ में आता है तो वो उस, उसको एक्सेप्ट करें, या आपकी तरफ से कोई मूव मिलता है तो उसको एक्सेप्ट करें, क्योंकि वो हीलिंग चाहते हैं, स्टिल वो इस रिलेशनशिप में रहना चाहते हैं, वो गिव अप नहीं किया है उन्होंने। और मुझे नहीं लगता कि वो किसी न्यू लव की तरफ जा रहे हैं, बट जो उनकी लाइफ में है उस पर वो ग्रेटिट्यूड शो कर रहे हैं और आपका भी वेट कर रहे हैं, बट यूनिवर्स उनको कह रही है कि यू आर लवेबल, अपने आप से प्यार करें। Attraction, you attract romantic love by enjoying this moment fully. तो इस रिलेशन, जो भी सिचुएशन उनकी लाइफ में इस वक्त चल रही है, चाहे कितनी पेनफुल लाइफ हो, बट वो अपने आप को खुश रखने की कोशिश कर रहे हैं। और अट्रैक्ट, लाइक उनको ये कहा जा रहा है कि वो अपनी लाइफ में um, जो भी मूवमेंट है उसको फुली इंजॉय करेंगे तो उनकी लाइफ में लव अट्रैक्ट हो सकता है। लाइक यानी लव को अट्रैक्ट कर सकते हैं, चाहे जितना भी बैड टाइम चल रहा है उसमें वो अपने आप को खुश रखने की कोशिश करें तो वो अपनी लाइफ में लव अट्रैक्ट कर सकते हैं। You don't know how it was hard to let you go. तो अगर उन्होंने आपको छोड़ा है किसी वजह से तो वो आपसे कहना चाह रहे हैं कि ये बहुत मुश्किल था उनके लिए, उन्होंने ये आसानी से नहीं हो किया है, ये चीज़ बहुत मुश्किल थी।
और मैसेजेस देख लेते हैं उनके विर्गोस के पार्टनर के। I will wait for a sign from you. वो आपकी तरफ से किसी साइन का वेट कर रहे हैं। डेफिनेटली लव लाइफ को स्टार्ट करने के लिए वो आपकी तरफ से चाहते हैं कि आप कोई साइन कर दें उन्हें। So many thing reminds me of you, तो बहुत सी चीज़ें उनको आपकी याद दिलाती हैं। I left I left you when I saw you with someone else, तो हो सकता है उन्होंने आपको किसी के साथ देखा है, थर्ड पार्टी की वजह से उन्होंने आपको छोड़ दिया। I love you unconditionally, वो आपसे अनकंडीशनल लव करते हैं। और हो सकता है उनको ये मिसअंडरस्टैंडिंग हो कि आप किसी थर्ड पर्सन के साथ हैं, ये मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है। और या फिर हो सकता है कि उन्होंने, हो सकता है थर्ड पार्टी फैमिली हो जिसकी वजह से उन्होंने आपको छोड़ा है या पीछे हटे हैं वो इस रिलेशनशिप से। सो लेट्स सी कि उनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है टूवर्ड्स यू। लेकिन स्टिल वो अभी किसी और रिलेशनशिप में जाने के बजाय आपकी तरफ ही अट्रैक्शन पैशन फील कर रहे हैं और अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ पे काम कर रहे हैं, अपनी ग्रोथ पर भी काम करें, अबंडेंस पर, लाइक अपने अपने आप को मटेरियली फाइनेंशियली स्टेबल करने की भी कोशिश कर रहे हैं। बट वो आपका भी, आपके साथ भी हीलिंग चाहते हैं। वो अपनी हीलिंग पर फोकस करें, अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं फॉर सम टाइम। तो डेफिनेटली यहाँ पे अगेन स्टार कार्ड है, वो अपनी हीलिंग पर काम कर रहे हैं, अपने आप को हील करने के लिए, अपने आप को खुश रखने की कोशिश करें। यस, वो वर्कहोलिक भी बहुत ज़्यादा हुए हुए हैं, काम में बहुत ज़्यादा बिजी भी है, उन्होंने अपने आप को काम में बिजी किया हुआ है। बट वो आपकी तरफ एक रोमांटिक जेस्चर शो कर सकते हैं और हो सकता है विद इन अ वीक वो आपसे बात करें और अगेन से कमिटमेंट या दोबारा से अंडरस्टैंडिंग बनाने की कोशिश करें और यानी रिलेशनशिप को बिल्ड करने की कोशिश करें आपके साथ, और वो आपको मैनिफेस्ट भी करें अपनी लाइफ में। So that was your reading. If it resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.